हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में हम चेक करने वाले हैं कि आज के दिन आपके पर्सन की एनर्जीज आपके लिए क्या हैं, उनकी current feelings आपके लिए क्या हैं, उनकी एनर्जीज आपके लिए क्या हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप दोनों की एनर्जीज एक दूसरे के लिए क्या हैं। रीडिंग टाइमलेस है, कलेक्टिव है, जनरल है, सभी साइन, सभी जेंडर, सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लोग इस रीडिंग को ओपनली चेक कर सकते हैं। तो हम चेक कर रहे हैं कि आपके पर्सन की करंट एनर्जीज आपके लिए क्या हैं। ओम Sai Ram. So first card आया है queen of pentacles, second card आया है हमारा पेज ऑफ पेंटिकल्स, बॉटम से है हमारा six of swords and three of pentacles, the emperor. मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ फ्रेंड्स कि आपके पर्सन किसी फाइनेंशियल इशू से गुजर रहे हैं, कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है जो उन्हें बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही है, परेशान कर रही है। वैसे तो ये रीडिंग सभी जोडियक साइंस के लिए है, बट स्टिल यहाँ पर Taurus, Virgo and Capricorn, Aries, Gemini, Libra and Aquarius काफ़ी प्रोमिनेंट है। Three, twelve, twenty one, thirty, four, twenty two, thirty one, thirteen numbers, dates काफ़ी प्रोमिनेंट है। Six, fifteen, twenty four dates भी आपके लिए या फिर आपके पर्सन के लिए प्रोमिनेंट हो सकती है। मैं आज की energy में चेक कर रही हूँ कि आपके पर्सन को किसी चीज़ का वेट है, किसी चीज़ का आज इंतज़ार है। कोई कॉल, कोई टेक्स्ट, कोई मैसेज, कोई प्रपोजल, किसी क्लाइंट के ऑफ़र का, किसी जॉब के ऑफ़र का, या फिर आपकी तरफ से कोई कॉल या टेक्स्ट मैसेज का वो वेट कर रहे हैं। मैं यहाँ पे ये भी फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन आपको कुछ सॉलिड ऑफर करना चाहते हैं, बिकॉज वो जानते हैं कि आप अनकंडीशनली कैसे चुपचाप बैठ के उनका इंतज़ार कर रहे हो। अगर आप दोनों सेपरेशन फेज में हो तो आप में से कुछ लोगों के पर्सन आज के दिन रिकन्सिलेशन चाह रहे हैं, आपके पास दोबारा वापस आना चाह रहे हैं, आपसे रिकनेक्ट होना चाह रहे हैं, चीज़ों को सॉर्ट आउट करना चाह रहे हैं। मैं ये भी देख पा रही हूँ कि आप दोनों के कनेक्शन को लेकर आपके पर्सन किसी थर्ड पर्सन से, ये कोई tarot रीडर हो सकता है, कोई स्पिरिचुअल वर्कर हो सकता है, इनकी फैमिली में कोई बड़ा बुजुर्ग हो सकता है, जिससे ये सलाह ले रहे हैं एंड उसकी एडवाइस को फॉलो करके इस रिश्ते में से थर्ड पार्टी सिचुएशन को ओवर करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपके पर्सन थोड़े से ईगोस्टिक हैं, एटीट्यूड वाले हैं और मैं ये भी देख पा रही हूँ कि इन दिनों आपको काफ़ी इग्नोर कर रहे हैं, आपकी तरफ फोकस नहीं कर रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपको लव नहीं करते हैं। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि वो लव बहुत करते हैं, लेकिन उनकी लाइफ में कुछ फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहे हैं जिनको सॉर्ट आउट कर कर ही ये आपके लाइफ में कुछ आगे सॉलिड एक्शन लेना चाहते हैं। अर्थ की energy काफ़ी ज़्यादा है तो ये आपके साथ लॉन्ग टर्म कनेक्टिविटी रखना चाहते हैं, आपको सॉलिड कमिटमेंट देने के बारे में आज के दिन में सोच रहे हैं, लेकिन स्टिल स्टिल अभी इनको लगता है राइट टाइम नहीं आया तो राइट टाइम का ये वेट कर रहे हैं, ऐसी पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। Three three number four four number आप लोगों के लिए प्रोमिनेंट हो सकता है। थ्री डेज़ फोर डेज़ या थ्री वीक्स फोर वीक्स में आपके पर्सन आपको कमिटमेंट दे सकते हैं, आपके साथ रिकन्सिलेशन कर सकते हैं। आज के दिन इनका मैक्सिमम फोकस इनका करियर, इनके कोलीग्स, इनके फ्रेंड्स, इनकी फैमिली, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, इन सब चीज़ों पे रहेगा। हो सकता है कि आज के दिन आप इनके कॉल टेक्स्ट मैसेज का वेट करते रहें और इनका ध्यान कहीं और हो, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो एंड आपको हर्ट हो, क्योंकि आपको लगे, हो सकता है कि आपको ऐसा लगे कि आपके पर्सन आपको इग्नोर कर रहे हैं, आपको पसंद नहीं करते, आपको लाइक नहीं करते और पूरा कंसंट्रेशन कहीं और देते हैं। आज के दिन इनकी ऐसी energy हो सकती है। आज के दिन ये कहीं ट्रैवल करके आएँ, ऐसी पॉसिबिलिटी है। कॉलीग्स के साथ कुछ सेलिब्रेट करें, ऐसी पॉसिबिलिटी है। फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड करें, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करें, अपने ऑफिस में टाइम स्पेंड करें, ऐसी पॉसिबिलिटी है। और आपको इग्नोर करें, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। I don't know ये energy कितनों से कितनी रेजोनेट कर रही है। अगर आपसे रेजोनेट कर रही है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching friends. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. For more clarity you can book your personal paid readings too, जिसके डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। अभी के लिए इतना ही। Bye for now, have a good day and take care.